दोस्तों ट्रिप अगर कभी भी करनी होती है ना तो उसके लिए लाखों तैयारियां होती हैं और मैंने भी अपनी गाड़ी के अंदर बहुत सारी तैयारियां करी हैं। मैं सही बताऊं तो जब आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तो मैं अपनी आधी जर्नी जो है वो कंप्लीट कर चुका हूँ। बेसिकली क्या है, मैं हूँ इस वक्त हूँ नाको में और वीडियो यहाँ इसलिए शूट कर रहा हूँ क्योंकि कुछ अच्छी सी हाइट है और यहाँ पे बढ़िया वेदर है। आपको एक अच्छी सी वीडियो और सीनरी देने के लिए यहाँ पे ये बड़ा जो वीडियो है ये शूट हो रहा है। लेकिन ये सबसे पहले वीडियो आप देखोगे क्योंकि इसके बाद में मेरे जो व्लॉग्स की सीरीज़ है वो आएगी kaza ट्रिप की winter Spiti के अकॉर्डिंगली। पर इस गाड़ी को कम्प्लीटली winter Spiti के अकॉर्डिंगली बनाने के लिए मैंने इस गाड़ी के अंदर बहुत सारे बदलाव किए दोस्तों, और वो बदलाव आप देख के हैरान रह जाओगे क्योंकि अब ये सिर्फ WagonR नहीं, ये Hi-tech WagonR हो चुकी है। मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी के अंदर बदलाव क्या। बस आप चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि अभी आने वाले टाइम में आपको इस गाड़ी की इतनी एक्सट्रीम कंडीशंस वाली वीडियो मिलेंगी जो शायद आप लगे कि यार इस गाड़ी को लेके मैं winter Spiti करने कैसे चला गया, लेकिन उसको पहले मैंने कैपेबल बनाया है। बात करता हूँ क्या क्या किया है, चलिए एक एक करके शुरुआत करते हैं। वीडियो में आपको एक एक पॉइंट दिखाता हूँ कि क्या क्या बदलाव इस गाड़ी के अंदर फिलहाल हुआ है। सबसे पहले बात कर लें तो भैया गाड़ी के अंदर अपग्रेड जो हुआ है वो हुआ है गाड़ी का अलॉय व्हील। मैंने लिया है मारुति का ही एक जेन्युइन पार्ट वाला अलॉय व्हील, और उसको लेने का कारण क्या है देखो, अब मैं थोड़ा सा और पास से आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जब आप गाड़ी पर स्नो चैन लगाते हैं या रोप बांधते हैं तो रोप आप बांध नहीं सकते क्योंकि यहाँ ब्रेक पैड है। अब ये ब्रेक पैड अगर आपके पास में नॉर्मल टायर है तो उसका जो छेद होता है यहाँ पे होता है, तो उसकी वजह से अगर आप रोप बांधेंगे तो वो ब्रेक पैड में उलझ कर टूट सकता है। इसलिए मैंने अलॉय व्हील पे अपग्रेड किया है। 14 इंच सेम मेरे ही पुराने टायर इसमें काम आ गए, लेकिन मैंने क्या किया, बस सिर्फ और सिर्फ अलॉय व्हील डलवा लिया। उसकी वजह से यहाँ पर सर्टन गैप क्रिएट हो गया, जिसकी वजह से आप इस पर आराम से रोप बांध सकते हैं, जो कि पत्थरों के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर पत्थरों पे हम बिना रोप की गाड़ी चलाएंगे तो भैया वहाँ चांसेस हैं गाड़ी फिसल जाएगी। दूसरा अपग्रेड हुआ इंटरनल। गाड़ी के अंदर मैंने लगाया है टेम्परेचर मीटर। अब ये पता होना चाहिए भाई कि हम किस एक्सट्रीम कंडीशन में ट्रैवल कर रहे हैं और क्या वेदर चल रहा है। आपको माइनस के टेम्परेचर, मतलब जितने भी व्लॉग्स मिलेंगे उस पर टेम्परेचर भी दिखाया जाएगा, क्योंकि माइनस में टेम्परेचर भी मैंने यहाँ पे नोटिस किया है अभी तक। और जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ तो माइनस सात आठ कॉन्टिन्यूस है और रात का है माइनस ट्वेंटी फाइव। तो आपको दिखाने के लिए मैंने इसके अंदर टेम्परेचर मशीन भी लगाई है जो कि सेट है वहाँ पर, आप देख सकते हो वो लगी हुई। फिलहाल अगर हम टेम्परेचर अभी की बात कर लें तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी 16 हमने गाड़ी के अंदर मेंटेन करके रखा हुआ, हीटर चलाया हुआ था, और बाहर का 8.1। अब ये कहेंगे यार इसका अंदर और बाहर का कैसे है, मैं आपको दिखाता हूँ। इसका सेंसर हमने कैसे लगाया हुआ है, बड़े अच्छे से हमने उसको सेट किया है सेंसर को, और बड़े अच्छे से लग भी रहा है कि भाई कुछ बढ़िया सी गाड़ी है। ये देखिए, ये टेम्परेचर मशीन मैंने जो सेंसर है वो यहाँ लगाया है, और लगाया कैसे, इस तरह से, यहाँ से वायर गया और यहाँ पर फंस गया, यहाँ से सीधा वायर निकला, सीधे यहाँ से आके यहाँ लग गया, और अंदर वाला तो इंटरनल सेंस कर ही रहा है। ये दो अपग्रेड हो चुके हैं। अब आ जाते हैं हमारे तीसरे अपग्रेड के बारे में, जो कि है गाड़ी के अंदर आप ट्रैवल करते हो तो वह सबसे पहले क्या ज़रूरी है, वो ज़रूरी है इक्विपमेंट्स। तो गाड़ी के अंदर अगर आप वीडियो व्लॉगिंग करते हो या कहीं घूमने जाते हो तो आपको बहुत सारे इक्विपमेंट्स चार्ज करने के लिए चाहिए होती हैं, मशीनें चाहिए होती हैं जो आप चार्ज करते हो, रोड के माइक जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये भी आप चार्ज करोगे, इससे अलग फ़ोन आपके पास में है तो वो भी चार्ज करोगे, ड्रोन है वो भी चार्ज करोगे, और देखो ठंड है, कहीं कुछ खाना बनाना हो तो भी आपको राइस कुकर वगैरह चाहिए उसको बनाने के लिए। तो मैंने इसके अंदर बहुत ही शानदार गैजेट लगाया है, वो क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे पास में है 139 वॉट का एक स्पेशल गैजेट, ये देख सकते हो आप। ये क्या है, यहाँ पर आपको एक्सेस देता है बहुत सारी चीज़ें लगाने के लिए। इवन आपके इसके अंदर कितने भी चार्जिंग स्पॉट जो है वो आप लगा लो, आप कितने फ़ोन चार्ज कर लो, ड्रोन चार्ज कर लो, जो भी आपको चार्ज करना है वो यहाँ पे कर सकते हो। इनफैक्ट इनके साथ साथ आप अपना एयर प्यूरीफायर भी लगा सकते हो। तो ये 139 वॉट का चार्जर है भाई, राइस कुकर तक भी ये गर्म कर देता है, मतलब राइस भी पका देता है, आप खुद सोचो। और इसके अलग यहाँ तो गैजेट्स हैं ही, उसके अलग एक और चीज़ दिखाता हूँ कि यहाँ पर जब आप इसको फिट करोगे यहाँ पर भी दो चार्जिंग के लिए सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो भाई और क्या चाहिए, इतने सारे गैजेट्स। अब आ जाता है इसमें एक और पॉइंट, मैं गाड़ी के अंदर बैठ के दिखाता हूँ कि और क्या अपग्रेड हुआ है। मेरा 360 कैमरा भी मैंने यहाँ रखा हुआ है भैया, इसको हटा देते हैं। एक और चीज़ जो बहुत ज़्यादा इसको यूनिक बनाती है, यहाँ पर एक और चीज़ आ जाती है भैया, हमारे वायरलेस चार्जर जो फिलहाल इस गाड़ी को और भी ज़्यादा बेहतर और कैपेबल बना रहा है। वो कैसे बना रहा है वो मैं आपको सुनवा देता हूँ, दिखवा देता हूँ। पहले सुनवाना क्या है, देखो सबसे पहले अगर आपके पास गैजेट्स हैं तो सबसे बड़ा आता है, देखो यहाँ डैश कैम भी लगाया हुआ है, देखो गाड़ी के अंदर ये भी एक गैजेट है, जाहिर सी बात है ये भी आपको काम आएगा। लेकिन ये क्या है, हमारे पास है आईफोन्स, तो यहाँ पर क्या है हम इसको लगा सकते हैं और फ़ोन ऑटोमेटिकली जो है वो चार्ज होना शुरू हो जाता है। पहला बात ये कि यहाँ पर आप अपना फ़ोन वायरलेसली चार्ज कर सकते हो, चार्ज भी होता रहेगा और आपका जो है आपको बार बार बटन दबा के निकालना फ़ोन वो भी दिक्कत नहीं है। दूसरी चीज़ है इसी के अंदर आपको, आपकी अगर एप्पल वॉच यूज़ कर रहे हैं तो भैया यहाँ पर आप एप्पल वॉच चार्ज भी कर सकते हो। और मैंने जितनी भी बार चार्ज किया अपनी एप्पल वॉच यहीं पे चार्ज किया, तो भैया एक ये चीज़ हो जाए, अगर आप एप्पल यूज़र ही हो तो अपना एयरपोर्ट भी यहाँ पे चार्ज कर सकते हो, ऐसी बात नहीं है। तो ये भी मैंने इस गाड़ी के अंदर अपग्रेड किया भाई। सबसे बड़ी बात, अगर हम ट्रैवल को लेके इसको कैपेबिलिटी की बात करें तो और क्या चीज़ है, एक और चीज़ दिखाता हूँ, वो दिखाता हूँ भाई गाड़ी के अंदर बेड। जी हाँ, आपको पता ही है कि गाड़ी के अंदर बेड हमारी के बनता ही है, लेकिन मैं फिर भी बना के लेके आया हूँ क्योंकि यहाँ पर क्या है, इससे हमारा बूट स्पेस जो है बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाता है। और हमारा देखो कितना सारा सामान है, एक लीटर इंजन है, सीएनजी पे भी हमने चलाई है, और इतना सामान भरने के बावजूद भी गाड़ी में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है। अभी एक और बताऊँ, यहाँ पर और क्या चाहिए आपको, चाहिए रोप्स। जी हाँ, अगर आप या तो स्नो चैन बनवाएंगे या फिर आपको इस तरह की रोप्स भी चाहिए होंगी। अगर बिना रोप की जो है आप नहीं आ सकते ऐसी एक्सट्रीम कंडीशंस में। हमारे पास दो रोप हैं, एक अंदर की तरफ आपको दिखाई दे रही होगी और एक ये लाल वाली थोड़ी मोटी है, तो ये टायर पर आराम से बन जाती है। ये इसलिए बन जाएगी क्योंकि हमने गाड़ी पर अपग्रेड कर दिया है अलॉय व्हील्स को। अगर अलॉय व्हील्स ना होते तो शायद फिर दिक्कत होती, क्योंकि तब इसको थोड़ा सा मुश्किल हो जाता रोप बांधने के लिए, या फिर स्नो चैन क्रिएट करानी पड़ती। उसमें यार वो मज़ा नहीं है जो आप रोप के लेकर आप चलोगे ना, वो एक्सट्रीम है यार वाकई। और उसी के साथ साथ अब अपने ऊपर क्या अपग्रेड किया है, तो भैया अपने अपग्रेड देख लीजिए आप। मैंने लिया है ये पोलराइज्ड रे बैन का चश्मा <laughs> क्योंकि ये आपको लेना पड़ता है, क्योंकि जिस जगह पर हम हैं उस जगह पर आपको हार्ड कोर जो कहते हैं डार्क ब्लैक कलर के चश्मे लेने पड़ते हैं। तो ये hard core dark black colour ही है, जिसके अंदर आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम कंडीशन वाली जो बहुत ज़्यादा यूवी रेंज होती है उसको रोक देता है। तो ये दूसरी चीज़ें हमने अपग्रेड की हैं अपने शूज़, ये हैं भैया स्नो के रिलेटेड। और इसके अलग एक और चीज़ मैं दिखाता हूँ भैया, ये ना बिल्कुल टायरों वाला हिसाब है, इनका इतना मोटा है जो नीचे का सोल है कि आप किसी भी तरह से फर्श पे या पत्थर पे या पानी पे कहीं अगर आप जो बर्फ़ बन जाती है उसके ऊपर चलेंगे ना तो भी आपको दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल इतने सारे अपग्रेड्स के बाद में हमारी गाड़ी हो चुकी है बढ़िया कैपेबल और हम भी हो चुके हैं तैयार अपनी आगे की जर्नी को लेके। फिलहाल अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भैया सब्सक्राइब कर लेना। दूसरी चीज़ है, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके पास भी टू व्हील drive है और आप सोचते हैं कि आपको भी एक्सट्रीम कंडीशंस करनी है पर आपका आप नहीं कर सकते क्योंकि फोर आपको लगता है फोर व्हील drive जो लोग हैं वही ये गाड़ी मतलब ऐसी एक्सट्रीम कंडीशंस पे जा सकते हैं, तो मैं इस लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। फोर बाई टू वीडियो मतलब एक्सपीडिशन जो है वो हम शुरू करेंगे, एटलीस्ट दस वैगन आर को इकट्ठा लेके जाएंगे इन एक्सट्रीम कंडीशंस पे अगली ट्रिप पे। सारी जानकारी आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही करना है, साथ में लिंक पर दिए गए उस पर लिंक पर क्लिक करके वहाँ पर आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। बेसिकली उसका नाम होगा Motorfy Expedition, लेकिन उसी के अंदर अपनी नेक्स्ट ट्रिप्स के बारे में बताऊंगा और उसको उसी के अंदर अगर आप मेरे साथ में ट्रैवल करना चाहते हैं तो वहाँ पे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करें अपने सभी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। धन्यवाद।